नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं चंदन पटेल। देखिए, आज मैं फिर से एक बार बात करने जा रहा हूं वेक्टर फूड के बारे में। और यहाँ पे देखिए, ये लगभग आज नौ रुपये अस्सी पैसे तेज़ है। और अगर हम यहाँ परसेंटेज वाइज बात कर लें तो two point two eight percent की यहाँ पे तेज़ी है। और देखिए, ये आज बहुत ही भारी क्वांटिटी भी यहाँ पे ये ट्रेड हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, लगभग लगभग बारह लाख तिरपन हज़ार क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेड हुआ है, ठीक है। और अगर हम इसके चार्ट पे लेके मैं आपको चलूँ तो यहाँ पे आप चार्ट पे देखिए, चार्ट पे सिचुएशन क्या बन रही है। देखिए, अगर हम चार्ट वाइज अगर हम यहाँ पे इसको एनालिसिस करें तो चार्ट वाइज तो कुछ भी यहाँ पे आपको समझ में नहीं आया। देखिए, यहाँ पे मैं चार्ट लगा लिया हूँ और यहाँ पे देखिए, ये आज का जो ट्रेडिंग सेक्शन था वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। चलिए आपको मैं दूसरे एक इसका चार्ट लगा के आपको दिखाऊंगा कि आज की सिचुएशन कितनी ज़बरदस्त बनी हुई है। अगर देखिए, हम लोग सोच रहे थे कि अगर ये पाँच सौ रुपये पे से यहाँ पे इसकी ओपनिंग अगर होती है पाँच सौ रुपये पे, तो ये अभी देखिए जो भी ये लगभग ये गिरा था, इतना ज़बरदस्त हाई बनाया छः सौ चौबीस रुपये का, फिर वहाँ से ये लगातार इस स्टॉक में गिरावट हुई और सभी यही लोग सोच रहे थे कि लगभग ये पाँच सौ रुपये पे जाके रेजिस्टेंस लेगा और यहाँ पे ये रुकेगा, लेकिन नहीं, ये वहाँ पे भी नहीं रुका और वहाँ पे और भी ज़बरदस्त भारी गिरावट इस स्टॉक में देखी गई। ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त गिरावट इस स्टॉक में देखी गई थी। और फिर उसके बाद उसके सेकेंड डे ही यहाँ पे एक कैंडल ऐसी बनी कि ऐसा लग रहा था चलो ठीक है भाई, ये कैंडल बनी है, अब इसमें कुछ गुंजाइश है कि अब यहाँ पे जाके स्टॉक तेज़ होने की संभावना है, ठीक है। लेकिन फिर भी वहाँ पे ये इसकी गिरावट नहीं रुकी। आप देख सकते हैं लगभग छः दिन छः दिन लगातार ये गिरावट होने के बाद आज ये स्टॉक में तेज़ी आई है एक बार फिर से। देखिए, आप यहाँ पे आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ लगेगा, आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए, जब छः दिन पहले स्टॉक चला, आप यहाँ पे काउंट कर सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः करके, छः दिन गिरने के बाद फिर ये स्टॉक में एक बार रिवर्सल आने की कोशिश की, ठीक है, लेकिन ये नाकामयाब रह गया। मतलब फिर उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये रिवर्सल आने की तेज़ी कोशिश किया था, फिर उसके बाद ये फिर छः दिन ये स्टॉक गिरा।
क्योंकि पहले छः दिन गिरा था, फिर रिवर्सल आने की कोशिश की, फिर यहाँ पे स्टॉक छः दिन गिरा, फिर स्टॉक में रिवर्सल आने की कोशिश हुई है, ठीक है। लगभग ये नौ रुपये कुछ पैसे तेज है। अभी यहाँ पे अगर ये नहीं रुकता है तो अभी ये कितना नीचे जाएगा, क्योंकि अगर देखिए आप अगर इसमें खरीदने की तैयारी कर रहे हैं या जो भी कुछ है तो आप अभी इस स्टॉक में निवेश ना करें, थोड़ा सा वेट करें। जब तक ये स्टॉक अपर ट्रेंड नहीं जाता तब तक आप इस स्टॉक को छुएँ नहीं। जब भी इस स्टॉक में अपर ट्रेंड जाए जाएगा, ठीक है, जैसे ही अपर ट्रेंड होगा तभी आप इस स्टॉक में निवेश करिए। आप ये मत समझिए कि ये स्टॉक यहाँ पे गिर गया इतना तो अभी ये और ऊपर जाने की कोशिश करेगा, ठीक है, यहाँ से अभी तो बहुत ऊपर जाएगा। आप ये मत सोचिएगा कि लगभग ये छः सौ रुपये से ज़्यादा गिर गया है, लगभग छः सौ छः छः सौ रुपये यहाँ पे था, ठीक है, लगभग मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे छः सौ चौबीस रुपये था और वहाँ से देखिए लगभग दो सौ रुपये से ज़्यादा का लगभग यहाँ से ये गिर गया है, लगभग दो सौ रुपये गिर के आ गया है, ठीक है। तो आप ये मत समझना कि अब ये और नीचे जाएगा कि ऊपर जाएगा या एक बैग ऊपर जाएगा, ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कैंडल बनेगी तो एक बैग छः सौ रुपये चला जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको उठाने का पूरा का पूरा मौका मिलेगा। तो इसीलिए जब तक ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में है तब तक आप इसमें कुछ मत करो, कुछ भी नहीं करो, बस खाली आप अपने वॉच लिस्ट में लगा के रखो कि ये कितना नीचे जाएगा स्टॉक। जैसे ही ये एक बॉक्स में ट्रेड करने लगे या ये फिर स्टॉक अपर ट्रेंड होने लगे, मतलब दो तीन दिन की कैंडल आप ऐसा देखो कि जब ये भार, भारी वॉल्यूम के साथ ये ट्रेड हो रहा है तो ये आप पक्का समझ जाओ कि ये स्टॉक अभी भागने वाला है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इस जब तक ये डाउन ट्रेंड में स्टॉक चल रहा है तब तक तो आपको छूना ही नहीं है इस स्टॉक को। और जब ये अपर ट्रेंड में जाए तब आप यहाँ पे निवेश करके अच्छा पैसा आप बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये कंफर्म नहीं है कि ये अभी कितना नीचे जाएगा, क्योंकि ना तो आपको पता है, ना मेरे को पता है, ना बड़े-बड़े दिग्गज को पता है, ठीक है। तो जब तक ये डाउन ट्रेंड में स्टॉक चल रहा है तब तक आप चलने दीजिए, छूइए मत इसको, आप अपने बस खाली वॉच लिस्ट में लगा के रखिए। जब ये अपर ट्रेंड में स्टॉक जाएगा, मतलब आपको ऐसा लगता है चार पाँच कैंडल ठीक है बन गई अपर ट्रेंड की, तो फिर आप यहाँ पे ख़रीदारी करके आप अच्छा पैसा बना सकते हैं। चलिए मैं आपको एक दूसरे चार्ट पे लेके चलता हूँ और आपको वहाँ पे मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ कि आज की कैंडल कैसी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लगभग मैंने फाइव मिनट की एक कैंडल लगाया और मैंने एक दिन पे क्लिक किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस स्टॉक में देखिए जब ये ओपनिंग हुआ था वहाँ से थोड़ा सा करेक्शन होने को मिला देखने को, और फिर ये तेज़ी बना रहा, फिर थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला, फिर तेज़ी बना रहा, फिर थोड़ा सा करेक्शन इसमें देखने को मिला। और यहाँ पे अगर मैं फाइव डे की चार्ट लगाऊँ तो देखिए ये बहुत ही ज़बरदस्त रिवर्सल बनने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। और यहाँ से संभावना बहुत ज़्यादा है कि ये स्टॉक बहुत ही भयंकर तेज़ी के साथ ये आ सकता है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे वन मंथ की बात करूँ तो देखिए जो वन मंथ का कैंडल है, आप यहाँ पे देखिए पा रहे हैं कि देखिए लगभग ये ये है ना, ये जो यहाँ पे जो कैंडल है वहाँ से पूरा एकदम लगातार गिरते आया। और अगर मैं मंथली चार्ट लगाऊँ तो देखिए यहाँ पे ये शो कर रहा है कि ये कैंडल अभी ये अपर ट्रेंड में जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए मैं फ्रेंड आपको बोल रहा हूँ कि इसको एक दो अपर ट्रेंड की और कैंडल बनने दो, एक दो कैंडल अगर अपर ट्रेंड की और बन गई तो फिर आप यहाँ से आराम से निवेश करके बहुत ही अच्छा पैसा बना सकते हैं, ठीक है। तो आप इसी के हिसाब से आप इसमें ट्रेड करिएगा। Okay, thank you friend.